तो दोस्तों आज की इस video में बात करेंगे कि क्या PF Detail से background verification company ये पता कर सकती है कि आप किस किस Company में वर्किंग थे या करंटली किस Company में वर्किंग हो या आपकी previous company कौन सी है, क्या ऐसा possible है? तो आज उसी के बारे में बात करेंगे। जब भी आप किसी Company में अपनी जॉब स्टार्ट करते हो, अगर उस Company में पीएफ डिडक्शन हो रहा है तो वहाँ पे आपका एक यूएन नंबर क्रिएट होता है, जिसको हम यूनिवर्सल नंबर बोलते हैं। बेसिकली वो एक यूनिक होता है। तो वो क्या होता है कि जब भी आप कोई पीएफ ओपन करवाते हो वो सिर्फ एक यूनिक नंबर होता है जो कि सिर्फ आपको अलाउड होता है, आपके अलावा वो नंबर किसी को नहीं दिया जा सकता। आपके पास जो नंबर होगा वो यूनिक होगा, वो सबसे अलग होगा। अब होता क्या है कि जब हम किसी Company में काम कर रहे होते हैं, एक साल, दो साल, तीन साल या पाँच साल, जब भी आपका मन करता है तो आप Company को स्विच करते हो और स्विच करने के बाद में आप वहाँ पे अपनी डिटेल्स भरते हो। जब डिटेल्स में क्या होता है कि आप वो Company बोलती है कि आपकी प्रीवियस या करंट Company में आपका यूएन नंबर या PF Detail हो तो वो भी वहाँ पे आप फिल करो। तो जैसे ही आप वहाँ पे यूएन नंबर अपना डालते हो जो कि यूनिवर्सल नंबर होता है, अब background verification की जो कंपनीज होती हैं उनके पास पोर्टल्स का एक्सेस होता है, वो सारे आपके डॉक्यूमेंट्स चेक करते हैं, सारे डॉक्यूमेंट्स चेक कर सकते हैं जो चाहे वो, चाहे वो गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट हो चाहे प्राइवेट डॉक्यूमेंट हो, अगर वो रजिस्टर्ड है पोर्टल पे तो। तो उसी तरीके में दोस्त क्या होता है कि जो आपका यूएन नंबर यूनिक होता है तो आपकी चाहे प्रीवियस बीस Company हो, चाहे तीस, चाहे चालीस, और चाहे एक Company हो, चाहे दो Company हो, चाहे तीन Company हो, करंट Company, जितनी भी कंपनीज हैं और जहाँ पे आपका पीएफ कटा है, कितनी भी वो लास्ट Company क्यों ना हो, अगर उस Company में आपको पीएफ मिला है, उस Company ने आपका पीएफ काटा है, तो सारा का सारा डेटा वो background verification वाली Company आपका देख सकती है। और आपको पता होगा, शायद नहीं पता तो आप जाके देख सकते हो कि जब भी आप कभी पीएफ की वेबसाइट पे जाके लॉगिन करते हो अपना यूएन नंबर पासवर्ड डाल के, तो वहाँ पे क्या होता है कि पासबुक का भी ऑप्शन होता है। अगर आप चाहो तो पासबुक पे लॉगिन करोगे और उस पासबुक पे लॉगिन करने के बाद में आप देखोगे आपने जितनी भी कंपनीज में आपने काम किया होगा ना, तो पास पीएफ पासबुक की डिटेल वहाँ पे पूरी शो होगी कि आपने दो में काम किया, चार में काम किया, पाँच में काम किया, तो पूरी की पूरी पासबुक आपको वहाँ पे दिखती हैं। जाहिर सी बात है दोस्तों, अगर आप देख सकते हो तो background verification वाली कंपनीज भी देख सकती हैं। तो मेरे कहने का मतलब यहाँ पे डायरेक्टली यही है कि जी हाँ, PF Detail अगर आप देते हो या आप किसी को अपना यूएन नंबर देते हो तो आपका वो पूरा डेटा निकाल सकते हैं previous company का और करंट Company का, जैसे ही आपने यूएन नंबर उनको दिया। तो बस आज की video में इतना ही। video अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like share and subscribe. Thank you so much for coming here.